नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर और हमारे खास शो कंपनीनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कंपनीनामा एक वीकली शो है जिसमें हम आपको कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी पूरे हफ्ते की बड़ी खबरों के साथ साथ विवादों से जुड़ी खबरों से भी अपडेट करवाते हैं। आइए आज के एपिसोड की शुरुआत कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी खबरों के साथ करते हैं और पहली खबर का रुख कर लेते हैं। देश की सबसे बड़ी जीवन बीमा और सरकारी कंपनी LIC अपने निवेशकों का आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए बड़ा डिविडेंड देने और बोनस शेयर जारी करने की योजना पर काम कर रही है। इसके लिए कंपनी 22 अरब डॉलर के नॉन पार्टिसिपेटिंग या पॉलिसी होल्डर्स के फंड्स को शेयर होल्डर्स के फंड में ट्रांसफर करने की योजना बना रही है, जिसका इस्तेमाल डिविडेंड देने और बोनस शेयर जारी करने पर किया जाएगा। हाल में शेयर ने पाँच सौ अठासी रुपए का 52 वीक लो बनाया था, यानी कि नौ सौ उनचास रुपए के इशू प्राइस से शेयर करीब अड़तीस फीसदी लुढ़क चुका है। इस तरह निवेशकों की करीब सवा दो लाख करोड़ रुपए की पूंजी स्वाहा हो गई है। लेकिन सरकारी अधिकारियों के मुताबिक अब कंपनी अपने शेयर प्राइस को रिवाइव करने के लिए कदम उठाने पर विचार कर रही है। इकतीस अक्टूबर को खबर आने के बाद LIC का शेयर करीब पौने दो फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। दूसरी खबर की ओर बढ़ते हैं। एशिया के सबसे अमीर आदमी गौतम अदानी के ग्रुप ने अगले पांच से दस साल में अपने सभी कारोबारों में एक सौ पचास अरब डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। ऐसा एक ट्रिलियन डॉलर या एक लाख करोड़ डॉलर के वैल्यूएशन वाली कंपनियों के एलीट क्लब में शामिल होने के लक्ष्य के साथ किया जाएगा। इस प्लान के तहत ग्रीन हाइड्रोजन में पचास से सत्तर अरब डॉलर, ग्रीन एनर्जी में तेईस अरब डॉलर का निवेश किया जाएगा। यही नहीं, ट्रांसपोर्ट यूटिलिटी में बारह अरब डॉलर, एयरपोर्ट्स में करीब दस अरब डॉलर और इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन पर सात अरब डॉलर का निवेश किया जाएगा। एसीसी और अंबुजा की खरीद के साथ सीमेंट सेक्टर में एंट्री पर ग्रुप दस अरब डॉलर का निवेश पहले ही कर चुका है। इसके अलावा डेटा सेंटर कारोबार में एंट्री पर एज कोनेक्स के साथ पार्टनरशिप में साढ़े छह अरब डॉलर और रोड सेक्टर पर पांच अरब डॉलर का निवेश किया जाएगा। इकतीस अक्टूबर को अदानी एंटरप्राइज का शेयर करीब एक फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। तीसरी खबर, देश की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज या RIL को लेकर दो खबरें आई हैं। पहला, RIL की subsidiary company Reliance strategic business ventures limited या आरएसबीवीएल ने यूएस की स्काईट्रेन में हिस्सेदारी बढ़ाकर बासठ पॉइंट आठ तीन फीसदी कर ली है। इस हिस्सा खरीद पर डेढ़ करोड़ डॉलर या एक सौ तेईस करोड़ रुपए की रकम खर्च की गई है। इससे पहले फरवरी दो हज़ार इक्कीस में आरएसबीवीएल ने दो पॉइंट छह सात करोड़ डॉलर के निवेश के साथ स्काईट्रेन में हिस्सेदारी छब्बीस पॉइंट तीन फीसदी से बढ़ाकर चौवन पॉइंट चार छह फीसदी की थी। दूसरी खबर यह है कि RIL की अब इंश्योरेंस कारोबार में एंट्री करने की योजना है। पिछले हफ्ते जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड या जेएफएसएल के डीमर्जर की घोषणा के कुछ ही दिन बाद कंपनी इंश्योरेंस रेगुलेटर के पास लाइफ और जनरल इंश्योरेंस कारोबार के लिए अर्जी देने के लिए अंतिम चरण में है। इसके लिए दो अलग कंपनियां बनाई जाएंगी और दोनों कंपनियां अलग अलग लाइसेंस के लिए अर्जी देंगी। 31 अक्टूबर को RIL का शेयर करीब पौने एक फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। चौथी खबर, retail, textile, metal, cement, fashion, financial services कारोबार में ऑपरेट करने वाले आदित्य बिरला ग्रुप की अब ब्रांडेड ज्वेलरी कारोबार में उतरने की भी योजना है। ब्रांडेड ज्वेलरी कारोबार में एंट्री के जरिए इस ग्रुप की टाटा समूह की कंपनी Titan के तहत तनिष्क ब्रांड को सीधे टक्कर देने की योजना है। नए कारोबार के तहत Aditya Birla group large format exclusive jewellery retail stores की स्थापना करेगा, जिसमें डेली वेयर और प्रीमियम सेगमेंट के in house jewellery brands launch किए जाएंगे। साथ ही कुछ मिड साइज ज्वेलर्स के साथ करार भी किया जा सकता है। ग्रुप ने इस कारोबार के लिए 4,500 से 5,000 करोड़ रुपए के निवेश की योजना तैयार की है। पर Grasim, Hindalco, AB fashion, AB capital जैसी ग्रुप की किसी भी कंपनी से नए कारोबार का कोई भी लेना देना नहीं होगा। 1 नवंबर को Titan का शेयर हल्की गिरावट के साथ बंद हुआ था। पांचवी खबर, आठ साल के लंबे पर अनकंफर्टेबल सफर के बाद मलेशिया के एयर एशिया ग्रुप ने भारत से अपने एयरलाइन कारोबार को आखिरकार समेट लिया है। एयर एशिया ग्रुप ने एयर एशिया इंडिया में अपनी बाकी बची 16.33 फीसदी हिस्सेदारी टाटा ग्रुप की कंपनी एयर इंडिया को करीब एक सौ छप्पन करोड़ रुपए में बेच दी है। दरअसल यह सौदा टाटा समूह की ओर से अपने एयरलाइन कारोबार के मेगा मर्जर की तरफ पहला कदम समझा जा रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि डील के ऐलान के कुछ ही घंटों बाद एयर इंडिया ने यह घोषणा की कि कंपनी ने एयर एशिया इंडिया और एयर इंडिया एक्सप्रेस के कारोबार के विलय की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी है। इस विलय में करीब 12 महीने का समय लगेगा और इस बारे में हमने आपको एपिसोड नंबर 40 में जानकारी दी भी थी। 12 जून 2014 को पहली उड़ान भरने के बाद से एयर एशिया इंडिया घाटे में है और वित्त वर्ष 2022 में कंपनी का घाटा बयालीस फीसदी बढ़कर 2178 करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। छठी खबर, जेएसडब्ल्यू ग्रुप को लेकर इस हफ्ते दो खबरें आई हैं। पहला ये कि इस ग्रुप ने अगले पांच साल में कर्नाटक में एक लाख करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है। ग्रुप के चेयरमैन सज्जन जिंदल के मुताबिक ये निवेश स्टील, ग्रीन एनर्जी, सीमेंट और पेंट कारोबार के जरिए किया जाएगा। इस निवेश योजना में एक नया पोर्ट कंस्ट्रक्ट करने का भी जो प्लान है वो शामिल है। ये ग्रुप विजयनगर स्टील प्लांट समेत इस राज्य में पहले भी एक लाख करोड़ रुपए का निवेश कर चुका है। दूसरी खबर यह है कि इस ग्रुप के चेयरमैन ने listed steel company JSW steel के संदर्भ में भी एक बड़ी घोषणा की है। जेएसडब्ल्यू स्टील ने अपनी मौजूदा 27 एमटीपीए स्टील क्षमता को 2030 तक बढ़ाकर 50 मिलियन टन पर एनम यानी कि 50 एमटीपीए करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इस क्षमता विस्तार में नए प्लांट्स के अलावा मौजूदा प्लांट्स की क्षमता बढ़ाना भी शामिल है। इस योजना के तहत सरकारी कंपनी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड यानी RINL और आयरन ओर उत्पादक कंपनी एनएमडीसी के स्टील प्लांट के लिए बोली लगाई जाएगी जब भी सरकार इनका विनिवेश करेगी। 3 नवंबर को जेएसडब्ल्यू स्टील का शेयर करीब आधा फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। अगली खबर, देश की सबसे बड़ी निजी thermal power company Adani power ने दैनिक भास्कर ग्रुप के डीबी पावर के थर्मल पावर एसेट्स को खरीदने की डील पूरी करने की डेडलाइन को एक महीना बढ़ाकर 30 नवंबर तक कर दिया है। डीबी पावर के पास छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा जिले में 600-600 मेगावाट की दो इकाइयां हैं। दोनों कंपनियों के बीच अगस्त 2022 में 7017 करोड़ रुपए की एंटरप्राइज वैल्यू में सौदा हुआ था, जिसकी जानकारी हमने आपको एपिसोड नंबर 36 में दी थी। यह डील 31 अक्टूबर 2022 तक पूरा होने का अनुमान था, जिसे अब एक महीने से बढ़ा दिया गया है। एक नवंबर को अदानी पावर का शेयर पांच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर बंद हुआ था। आठवीं खबर, पृथ्वीराज जिंदल की ओर से प्रमोटेड जिंदल सौ ने दिवालिया प्रक्रिया से गुजर रही कंपनी सद्भावना इस्पात के लिए सबसे अधिक करीब 530 करोड़ रुपए की बोली लगाई है। अनिल अग्रवाल की ओर से प्रमोटेड वेदांता भी इस कंपनी को खरीदने की दौड़ में शामिल थी, पर सद्भावना इस्पात की ओर से स्टॉक एक्सचेंजेस को जारी एक स्टेटमेंट के मुताबिक इस कंपनी के लेंडर्स ने जिंदल सौ को सफल बिडर के तौर पर लेटर ऑफ इंटेंट यानी एलओआई जारी कर दिया है। हालांकि इस नोटिस में जिंदल सौ की ओर से लगाई गई बोली की राशि का खुलासा नहीं किया गया है। एक नवंबर को खबर आने के बाद जिंदल सौ का शेयर करीब सवा एक फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। तो ये थी इस हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है। ये खबरें इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन खबरों का शेयरों की कीमतों से सीधा वास्ता है, जिससे आपका फायदा और नुकसान दोनों जुड़े हुए हैं। आइए ऐसी खबरों पर नजर डालते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन द रडार में और पहली खबर की ओर बढ़ते हैं। दिवालिया प्रक्रिया के तहत रेजोल्यूशन प्रक्रिया में देरी से जूझ रही Reliance Capital के लिए एक और बुरी खबर आई है। दरअसल कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स यानी सीओसी ने चैलेंज मैकेनिज्म नाम का एक नया क्लॉज लागू करने का फैसला लिया है, जिस पर बोली लगाने वालों ने चिंता जाहिर की है। इस नए क्लॉज के तहत कंपनी के लेंडर्स यानी कर्जदाता किसी भी रेजोल्यूशन प्लान को जब चाहें चुनौती दे सकते हैं। ये फैसला उस समय आया है जब रेजोल्यूशन प्रक्रिया 31 जनवरी की डेडलाइन के साथ समाधान के आखिरी पड़ाव की ओर बढ़ रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस क्लॉज से अगर ये प्रक्रिया पूरी तरह रुकी नहीं तो कम से कम इसमें देरी तो हो ही सकती है। दूसरी खबर, मोबाइल टावर लगाने वाली देश की सबसे बड़ी कंपनी इंडस टावर्स की तिमाही रिपोर्ट के मुताबिक टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन आइडिया या वीआई के शेयर की कीमत दस रुपए से नीचे होने के चलते सरकार ने एजीआर से जुड़े बकाये पर ब्याज की राशि को शेयरों में तब्दील करने के फैसले को टाल दिया है। सितंबर 2022 में वित्त मंत्रालय ने वीआई के 16,130 करोड़ रुपए के एजीआर से जुड़े बकाये पर ब्याज की राशि को शेयरों में तब्दील करने को मंजूरी दी थी। इस तरह तैंतीस फीसदी हिस्सेदारी के साथ सरकार डीओटी के जरिए इस कंपनी में सबसे बड़ी शेयरधारक बन जाएगी और इससे कंपनी को बीस हजार करोड़ रुपए की पूंजी जुटाने में मदद मिलेगी। सरकार के इक्विटी हिस्सा लेने का फैसला होने से कंपनी के प्रस्तावित निवेशकों को क्लैरिटी मिलेगी, जिससे कंपनी को अपना बकाया चुकाने में मदद मिलेगी। इस बकाया राशि में इंडस टावर्स का भी करीब सात हजार करोड़ रुपए का भुगतान शामिल है। हालांकि वीआई ने इंडस टावर्स की रिपोर्ट को गलत बताते हुए कहा कि ऐसा कोई नियम नहीं है जिससे डीओटी शेयर की कीमत दस रुपए के नीचे रहने पर हिस्सेदारी नहीं खरीद सकता है। इकतीस अक्टूबर को वीआई का शेयर करीब आधा फीसदी चढ़कर और इंडस टावर्स का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था।
तीसरी खबर का रुख कर लेते हैं। एविएशन रेगुलेटर डीजीसीए ने विस्तृत जांच के बाद इंडिगो के खिलाफ कार्रवाई करने या फॉलोअप एक्शन लेने की घोषणा की है। बीते शुक्रवार यानी 28 अक्टूबर की रात को इंडिगो की दिल्ली बेंगलुरु उड़ान के विमान के एक इंजन में आग लगने की वजह से टेक ऑफ नहीं हो पाया था। हालांकि इस हादसे में आग को तेजी से बुझा लिया गया था और इस दौरान सभी यात्रियों और क्रू मेंबर को सुरक्षित विमान से उतार लिया गया है। पर इस हादसे के बाद मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन यानी एमओसीए ने कहा कि डीजीसीए के अधिकारियों को मामले को देखने और जल्द से जल्द रिपोर्ट सौंपने का निर्देश जारी कर दिया गया है। 31 अक्टूबर को इंडिगो का शेयर एक फीसदी से ज्यादा की बढ़त के साथ बंद हुआ था। अगली खबर, कर्ज से जूझ रही फ्यूचर एंटरप्राइजेस ने सितंबर में करीब 126 करोड़ रुपए के प्रिंसिपल यानी मूल भुगतान पर डिफॉल्ट कर दिया है। इस मूल रकम में एनसीडीज का करीब अठानवे करोड़ रुपए और वन टाइम रीस्ट्रक्चरिंग के तहत बैंकों का करीब 28 करोड़ रुपए का बकाया शामिल है। 27 अक्टूबर 2020 को फ्यूचर एंटरप्राइजेस ने बैंकों के कंसोर्टियम और लेंडर्स के साथ कोविड से प्रभावित कंपनियों के लिए वन टाइम रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम को ऑप्ट किया था। इस स्कीम के तहत 30 सितंबर 2022 तक 126 करोड़ रुपए का भुगतान करना था। फ्यूचर ग्रुप की अन्य कंपनी की तरह ही ये कंपनी की भी अपने एसेट यानी संपत्तियां बेचकर कर्ज को चुकाने की कोशिश जारी है। 31 अक्टूबर को फ्यूचर एंटरप्राइजेस का शेयर करीब तीन फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। पांचवी खबर, रिलैक्सो फुटवेयर्स को दिल्ली हाईकोर्ट से राहत मिली है। दिल्ली हाईकोर्ट ने एक्वालाइट इंडिया और इसके अधिकारियों को रिलैक्सो फुटवेयर्स के डिजाइन के उल्लंघन से प्रतिबंधित कर दिया है और वो भी तब तक जब तक कोर्ट में चल रहा मामला सुलट नहीं जाता है। हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच ने सिंगल जज के फैसले को खारिज कर दिया है, जिसमें दोनों पक्षों को मार्केट सर्वे करवाने का निर्देश जारी किया गया था। यही नहीं, सिंगल जज ने रिलैक्सो के डिजाइन को असली नहीं बताया था और कहा था कि कंपनी के प्रोडक्ट के जैसे डिजाइन वाले और भी उत्पाद बाजार में उपलब्ध हैं। 31 अक्टूबर को रिलैक्सो फुटवेयर के शेयर में करीब पौने एक फीसदी की बढ़त के साथ क्लोजिंग देखने को मिली थी। अगली खबर, Jet Airways के रिवाइवल का इंतजार कर रहे लोगों को एक और झटका लगा है। Jet Airways के स्वामित्व के ट्रांसफर की प्रक्रिया पूरी ना होने के चलते कंपनी के रिवाइवल प्लान में देरी हो रही है। इससे कंपनी के दोबारा लॉन्च होने या उड़ान भरने में देरी देखने को मिल रही है। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक एनसीएलएटी के ऑर्डर ने जलान कैलरॉक के कंसोर्टियम को कर्मचारियों के ग्रेचुटी और पीएफ से जुड़े बकाया भुगतान का निर्देश जारी किया था, जिस वजह से रिवाइवल प्लान में अड़चन आ रही है। एक और रिपोर्ट के मुताबिक एनसीएलटी की ओर से स्वामित्व के ट्रांसफर की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई है, जो कि अंतिम चरण में है। इस प्रक्रिया में लंबा समय लग गया है, पर यह प्रक्रिया काफी जटिल होती है। एक नवंबर को खबर आने के बाद Jet Airways का शेयर हल्की बढ़त के साथ बंद हुआ था। सातवीं खबर, मार्केट रेगुलेटर SEBI ने गीतांजलि जेम्स के पूर्व सीएमडी और भगोड़े कारोबारी Mehul Chowksi पर कंपनी के शेयरों की गलत तरीके से ट्रेडिंग के आरोप में 5 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। यही नहीं, Mehul Chowksi पर सिक्योरिटीज मार्केट में कारोबार करने पर 10 साल के लिए बैन भी लगा दिया गया है। SEBI ने 18 जुलाई 2011 से 25 जनवरी 2012 के बीच शेयरों की ट्रेडिंग एक्टिविटीज की जांच की थी और पाया कि चौकसी ने पंद्रह फ्रंट एंटिटीज की फंडिंग की थी, जो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से उससे या एक दूसरे से जुड़ी हुई थी। इन एंटिटीज ने कैश और डेरिवेटिव सेगमेंट्स में गीतांजलि जेम्स के शेयरों में खरीदारी की थी। चौकसी ने गीतांजलि जेम्स के शेयरों में हेराफेरी के लिए इन एंटिटीज का इस्तेमाल किया था। इसी जांच के तहत मई 2022 में चौकसी को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था और इसी कार्रवाई के तहत अब चौकसी पर बैन और जुर्माना दोनों लगाए गए हैं। अगली खबर, मार्केट रेगुलेटर SEBI ने रेलिगेयर फिनवेस्ट मामले में फोर्टिस हेल्थकेयर समेत कुल बावन एंटिटीज पर 21 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। ये मामला रेलिगेयर एंटरप्राइजेस की पूंजी के दुरुपयोग और डाइवर्जन से जुड़ा है, जो कि सब्सिडरी कंपनी रेलिगेयर फिनवेस्ट के जरिए किया गया है। इस मामले में लिस्टेड कंपनी रेलिगेयर एंटरप्राइजेस की पूंजी की लेन देन के जटिल जाल के जरिए हेराफेरी की गई है और इन सब से कंपनी के पूर्व प्रमोटर, जिसमें आरएचसी होल्डिंग, मलविंदर मोहन सिंह और शविंदर मोहन सिंह को फायदा पहुंचाया गया है। साथ ही इस रकम का रेलिगेयर फिनवेस्ट से पहले लिए गए लोन के भुगतान के लिए भी दुरुपयोग किया गया है। SEBI के ऑर्डर के मुताबिक यह घोटाला रेलिगेयर एंटरप्राइजेस के दो हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की पूंजी के डाइवर्जन और रेलिगेयर फिनवेस्ट की चार सौ अठासी करोड़ रुपए की पूंजी के दुरुपयोग से जुड़ा हुआ है। इस मामले में फोर्टिस हेल्थकेयर सहित अन्य लोगों पर दो लाख से लेकर एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाया गया है। दो नवंबर को रेलिगेयर एंटरप्राइजेस का शेयर करीब दो परसेंट गिरकर और फोर्टिस हेल्थकेयर का शेयर करीब एक फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। मार्केट रेगुलेटर SEBI ने बॉम्बे डाइंग के पांच पूर्व डायरेक्टर्स पर कुल उनसठ लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। ये जुर्माना कथित तौर पर ड्यू डिलीजेंस की प्रक्रिया में चूक और ऑडिट कमेटी के मेंबर्स होते हुए इंडिपेंडेंट जजमेंट ना दे पाने के चलते लगाया गया है। इसके अलावा कंपनी के तीन पूर्व चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स यानी सीएफओ पर भी जुर्माना लगाया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि इन तीनों ने कंपनी के फाइनेंशियल्स और कोई भ्रामक बयान ना होने को सर्टिफाई किया था। यही नहीं, इन तीनों ने कंपनी के कामकाज को सही भी बताया था। SEBI ने इस कंपनी के वित्त वर्ष 2012 से वित्त वर्ष 2019 के खातों की जांच करवाई थी और पाया था कि एक ग्रुप कंपनी एससीएएल सर्विसेज के साथ हुए एमओयूज के आधार पर वित्त वर्ष 2012 से वित्त वर्ष 2018 के दौरान आय दर्ज की गई है। इससे कंपनी की आय दो हज़ार चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए और मुनाफा 1302 करोड़ रुपए बढ़ा चढ़ाकर दिखाया गया है। दो नवंबर को बॉम्बे डाइंग का शेयर करीब साढ़े तीन फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। अगली खबर, डिबेंचर होल्डर्स ने जीवीके ग्रुप की holding company GVK power and infrastructure के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने के लिए एनसीएलटी में एक अर्जी दाखिल की है। इन डिबेंचर होल्डर्स का दावा है कि जीवीके पावर ने ग्रुप कंपनियों के 312 करोड़ रुपए के बकाये के भुगतान की गारंटी दी थी। इन डिबेंचर होल्डर्स में एडलवाइस ग्रुप की कंपनियां हैं जो कह रही हैं कि या तो जीवीके पावर का भुगतान करे या दिवालिया प्रक्रिया का सामना करे।
हालाँकि एनसीएलटी ने एडलवाइस की ट्रस्टी कंपनी कैटलिस्ट ट्रस्टीशिप की अर्जी को दाखिल नहीं किया है, पर इस मामले में 10 नवंबर को अगली सुनवाई होगी। जीवीके पावर के मुताबिक ये मामला सब्सिडरी की एक और subsidiary company Alaknanda hydro power company limited यानी AHPCL से जुड़ा है, जिसको लेकर सेटलमेंट हो चुका है। जीवीके पावर ने यह भी कहा कि ट्रस्टी कंपनी के पास AHPCL के अतिरिक्त 523 करोड़ रुपए के सिक्योरिटी के तौर पर रखे शेयर पड़े हुए हैं, जिसे लेकर मई 2022 में दिल्ली हाईकोर्ट में भी एक मामला दर्ज करवाया गया था और इस मामले की 28 नवंबर को सुनवाई होगी। 2 नवंबर को जीवीके पावर का शेयर करीब पौने दो फीसदी गिरकर बंद हुआ था। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। बैंकिंग रेगुलेटर आरबीआई ने वक्रांगी पर एक करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। दरअसल वक्रांगी ने आरबीआई के एटीएम की तैनाती के लक्ष्य से जुड़े ऑर्डर का उल्लंघन किया है। आरबीआई ने इस कंपनी को एक कारण बताओ नोटिस जारी किया था, जिसमें कारण बताने के लिए कहा था कि कंपनी पर जुर्माना क्यों नहीं लगाना जाना चाहिए और कंपनी का जवाब सुनने के बाद ही जुर्माना लगाने का फैसला लिया गया है। एक नवंबर को वक्रांगी का शेयर हल्की बढ़त के साथ बंद हुआ था। आखिरी खबर की ओर बढ़ते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी इंटरनेट कंपनी Google ने CCI के फैसले के एक हफ्ते बाद ही अपनी प्ले स्टोर बिलिंग पॉलिसी पर विराम लगाने यानी कि पॉज करने का फैसला लिया है। इस पॉलिसी के मुताबिक घरेलू ऐप डेवलपर्स को Google की प्रोप्राइटरी प्ले बिलिंग सिस्टम का इस्तेमाल करना अनिवार्य था। इस प्ले बिलिंग पॉलिसी के तहत ऐप डेवलपर्स को 31 अक्टूबर से Google के खुद के पेमेंट सिस्टम का इस्तेमाल करना था, पर 25 अक्टूबर को CCI ने अपने फैसले में कहा था कि Google इन डेवलपर्स को अपना पेमेंट सिस्टम इस्तेमाल करने के लिए जोर जबरदस्ती नहीं कर सकता है। अगर Google की ये पॉलिसी लागू हो जाती तो इसका पालन ना करने वाले डेवलपर्स को प्ले स्टोर से या तो हटा दिया जाता या सस्पेंड कर दिया जाता, जिससे इनकी आय पर असर होता। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत में पचानवे फीसदी स्मार्टफोन यूजर्स एंड्रॉयड फोन्स का ही इस्तेमाल करते हैं। चलिए, तो ये थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए अब बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की स्टार्टअप अपडेट में और पहली खबर का रुख कर लेते हैं। साल 2022 की शुरुआत से फंडिंग राउंड्स में कमी जारी है, जिससे स्टार्टअप्स को पूंजी जुटाने में दिक्कतें हो रही हैं। यही कारण है कि स्टार्टअप्स पिछले राउंड के वैल्यूएशन पर पूंजी जुटाने के लिए मजबूर हैं। 17 अक्टूबर को Byju's की ओर से 22 अरब डॉलर के पुराने वैल्यूएशंस पर पूंजी जुटाने के बाद अब Wakefit, class plus, K twelve techno services और क्रॉपिन जैसे चार स्टार्टअप्स मौजूदा वैल्यूएशंस पर पूंजी जुटाने पर विचार कर रहे हैं। अक्टूबर में स्टार्टअप्स को कुल 1.34 अरब डॉलर की फंडिंग मिली है, जो कि सितंबर में 1.63 अरब डॉलर की तुलना में करीब 18% कम है और पिछले साल अक्टूबर के 4.2 अरब डॉलर के मुकाबले तो फंडिंग में भारी कमी देखने को मिली है। इसी तरह अक्टूबर में फंडिंग राउंड्स की संख्या भी 148 से घटकर 102 पर रह गई है। दूसरी खबर, डायरेक्ट टू होम यानी D to H consumer tech platform Country Delight ने वित्त वर्ष 2024 यानी वित्त वर्ष 2023-24।
तक मुनाफे में आने का लक्ष्य निर्धारित किया है। कंट्री डिलाइट ने खाने पीने के जरूरी सामान से जुड़ी सभी कैटेगरीज में विस्तार करने की भी महत्वाकांक्षा रखी है। फिलहाल ये स्टार्टअप कंट्री डिलाइट के नाम से दूध, घी, दही, पनीर, कोकोनट वाटर जैसी चीजें बेचता है। यही नहीं, वित्त वर्ष 2025 यानी वित्त वर्ष 2024-25 तक इस स्टार्टअप की शेयर बाजार में लिस्ट होने की भी योजना है। फिलहाल ये स्टार्टअप 11 राज्यों के 15 शहरों में मौजूद हैं, जिसमें से कारोबार का 50% हिस्सा उत्तर भारत से ही आता है और अगले एक साल में पश्चिम और दक्षिण भारत से भी बराबर हिस्सा आने की उम्मीद है। तीसरी खबर, दुनिया के सबसे वैल्यूएबल एडटेक स्टार्टअप Byju's को लेकर इस हफ्ते दो खबरें आई हैं। दोनों खबरें स्टार्टअप की ओर से अपने कर्मचारियों को नौकरी से निकालने से जुड़ी हैं। पहली खबर यह है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक इस स्टार्टअप ने अपने 5000 से ज्यादा कर्मचारियों को परफॉर्मेंस नोटिस जारी किए हैं, यानी कि अपने कर्मचारियों को खराब परफॉर्मेंस के चलते नौकरी से निकालने का नोटिस थमा दिया है। दरअसल वित्त वर्ष 2021 में Byju's ने चार हज़ार पाँच सौ नवासी करोड़ रुपए का रिकॉर्ड घाटा दर्ज किया था, जिसके बाद स्टार्टअप ने अपना फोकस ग्रोथ से हटाकर मुनाफे पर शिफ्ट कर दिया है। दूसरी खबर में Byju's के CEO बायजू रविंद्रन ने केरल के सीएम से मुलाकात करने के बाद अपने तिरुवनंतपुरम के कारोबार को बंद करने की योजना को रद्द कर दिया है। 31 अक्टूबर को Byju's ने केरल समेत नौकरी से निकाले जाने वाले 2500 कर्मचारियों को बहुत ही भावुक चिट्ठी लिखकर माफी भी मांगी थी। चौथी खबर, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस यानी सास यूनिकॉर्न स्टार्टअप इकर्टिस ने यूएस के सिलिकॉन वैली बैंक से 15 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। इस स्टार्टअप के मुताबिक जुटाई रकम का इस्तेमाल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई, मशीन लर्निंग और ब्लॉकचेन जैसी टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने की प्रक्रिया में तेजी लाने पर किया जाएगा। इससे पहले पिछले राउंड में यानी जनवरी 2022 में इस स्टार्टअप ने जर्मनी के एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी सैप से छोटी हिस्सेदारी बेचकर रकम जुटाई थी। 2009 में स्थापित ये स्टार्टअप कारोबारियों को अपने कॉन्ट्रैक्ट्स मैनेज करने में मदद करने के लिए सॉफ्टवेयर मुहैया करवाता है। पांचवी खबर, फिनटेक स्टार्टअप पेवेदा ने सीरीज ए फंडिंग राउंड के जरिए 1.15 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व early stage sector agnostic fund Spiti Cap ने किया। पेवेदा ग्राहकों और कर्मचारी कारोबारियों को एजेंट आधारित पेमेंट सॉल्यूशंस मुहैया करवाता है। ये स्टार्टअप 5000 से 40,000 तक के micro loan, bill payment, Aadhaar enabled payment system, motor insurance, accidental insurance समेत कई तरह की सेवाएं मुहैया करवाता है। इस स्टार्टअप का अस्सी हजार से ज्यादा मर्चेंट्स के नेटवर्क का दावा है और अगले 4 साल में इनकी संख्या बढ़ाकर 50 लाख करने का लक्ष्य है। छठी खबर, इंश्योरटेक स्टार्टअप कवर जीनियस ने सीरीज डी फंडिंग राउंड के जरिए 7 करोड़ डॉलर की पूंजी हासिल की है। इस फंडिंग राउंड में जी स्क्वायर्ड और किंग रिगर कैपिटल जैसे मौजूदा निवेशकों के अलावा न्यूयॉर्क के एटलस मर्चेंट कैपिटल जैसे नए निवेशकों ने भी हिस्सा लिया है। कवर जीनियस इस रकम का इस्तेमाल कारोबार को बढ़ाने के अलावा अपने global insurance distribution platform X Cover के विस्तार पर करेगा। ये startup booking dot com, Intuit, Skyscanner, Ryanair, Amazon और ईबे जैसी दुनिया की कुछ बड़ी डिजिटल कंपनियों को इंश्योरेंस से जुड़े सॉल्यूशंस मुहैया करवाता है। इस स्टार्टअप के इंश्योरेंस प्लेटफॉर्म के पास यूएस के सभी 50 राज्यों समेत 60 से ज़्यादा देशों में लाइसेंस मौजूद है। सातवीं खबर, कॉस्मेटिक्स और ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनी लोटस हर्बल्स ने डायरेक्ट टू कंज्यूमर न्यूट्रास्यूटिकल्स और health supplement startup Yogic Secrets की 20 फ़ीसदी हिस्सेदारी खरीदी है। यही नहीं, योगिक सीक्रेट्स ने लोटस हर्बल्स के फैमिली ऑफिस से स्ट्रेटेजिक फंडिंग भी हासिल की है, लेकिन इस रकम का इस्तेमाल का खुलासा नहीं किया गया है। लोटस हर्बल्स की ओर से ब्यूटी एंड वेलनेस सेक्टर के किसी इमर्जिंग ब्रांड में ये पांचवा निवेश है। जुटाई गई रकम से योगिक सीक्रेट्स को भारत का कारोबार बढ़ाने के अलावा विदेश में विस्तार करने में भी मदद मिलेगी। आठवीं खबर, अमेरिका की रिटेल कंपनी वॉलमार्ट के स्वामित्व वाली कॉमर्स जायंट फ्लिपकार्ट इंडिया के बी टू बी यानी बिजनेस टू बिजनेस यूनिट का वित्त वर्ष 2022 में घाटा बढ़कर 3,404 करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। वित्त वर्ष 2021 में कंपनी को 2445 करोड़ रुपए का घाटा हुआ था, जबकि इस दौरान कंपनी की ऑपरेटिंग आय 19 परसेंट बढ़कर पचास हजार नौ सौ तिरानवे करोड़ रुपए पर पहुंच गई है। इस दौरान कंपनी के खर्चे पैंतालीस हजार सात सौ चौरानवे करोड़ रुपए से उन्नीस फीसदी बढ़कर चौवन हजार पाँच सौ अस्सी करोड़ रुपए पर रहे हैं, जबकि कर्मचारियों पर कुल खर्च 3,850 करोड़ रुपए से बढ़कर 6,274 करोड़ रुपए हो गया है। इस दौरान कंपनी का स्टॉक इन ट्रेड की खरीद पर खर्च सैंतालीस हजार छह सौ उनतीस करोड़ रुपए से बढ़कर तिरपन हजार आठ सौ नवासी करोड़ रुपए हो गया है। नौवीं खबर, वित्त वर्ष 2022 में फिनटेक स्टार्टअप पेयू घाटे से मुनाफे में आ गया है। वित्त वर्ष 2021 में 117 करोड़ रुपए के घाटे के मुकाबले वित्त वर्ष 2022 में इस स्टार्टअप को 126 करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ है। हालांकि इस दौरान पेयू के कुल खर्च छियालीस फीसदी बढ़कर 2230 करोड़ रुपए रहे हैं और आय इक्यावन फीसदी बढ़कर 2130 करोड़ रुपए पर रही है। इस दौरान पेयू का कर्मचारी खर्च साढ़े चौबीस करोड़ रुपए से बढ़कर उनतीस करोड़ रुपए रहा है, पर कुल खर्च लगभग पिछले साल के आसपास ही रहा है। आपको याद होगा पिछले महीने पेयू की पेरेंट कंपनी प्रोसेस ने 4.7 अरब डॉलर में बिलडेस्क को खरीदने की डील को रद्द कर दिया था। दसवीं खबर, मुंबई के डायरेक्ट टू कंज्यूमर यानी D to C mattress brand the Sleep company ने सीरीज बी फंडिंग राउंड में 177 करोड़ रुपए की पूंजी हासिल की है। इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व विप्रो की venture capital arm Premji Invest ने किया। प्रेमजी इन्वेस्ट की इस स्टार्टअप में छोटी हिस्सेदारी होगी। इस राउंड में फायरसाइड वेंचर्स और एल्टेरिया कैपिटल ने भी हिस्सा बढ़ाने के लिए निवेश किया है। जुलाई 2021 में सीड फंडिंग राउंड में इस स्टार्टअप ने फायरसाइड वेंचर्स से 13.4 करोड़ रुपए की रकम जुटाई थी। द स्लीप कंपनी का इस रकम का इस्तेमाल ऑफलाइन कारोबार बढ़ाने पर करने की योजना है। फिलहाल इस स्टार्टअप के तीन एक्सपीरियंस सेंटर्स हैं, जिन्हें वित्त वर्ष 2023 के अंत तक बढ़ाकर 25 तक पहुंचाने की योजना है। चलिए, तो ये था बीते हफ्ते का कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत का पूरा अपडेट। उम्मीद है आपको कंपनी नामा का आज का एपिसोड पसंद आया होगा। आपको हमारा आज का ये शो कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक और अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि हम इस शो को और बेहतर बना सकें। तो अगले हफ्ते आपसे फिर मिलते हैं नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार।